हिमाचर प्रदेश विधान सभा में बजट सत्र के पहले दिन राजेपाल बंडारू दत्तात्रे द्वारा दिये गए अभी भाशन पर मंगलवार से सदन में चर्चा आरंब हो गई है भाशपा विधायक राजी बिंदल ने राजेपाल के अभी भाशन पर सदन में धन्यवाद प्रस्ताव पेश किया और अभी भाशन के लिए राजेपाल का आभार व्यक्त किया विधान सभा में राजेपाल के अभी भाशन पर सदन में चर्चा आरंब हो गई है भाजपा विधायक डॉक्टर राजियू बिंदल ने विधानसभा में धन्यवाद प्रस्ताओ पेश किया बिंदल ने धन्यवाद प्रस्ताओ पर चर्चा आरंभ करते हुए राज़िपाल के साथ अत्विधानसभा परिसर में हुई धक्का मुक्की की घटना को शर्मसार करने वाला बताया और कहा कि पूरे देश में इस घटना को लेकर हिमाचल की जवी खराब हुई है। बिंदल ने कहा कि कोरोना महामारी के बावजूत सरकार के उपलब्धिया इतनी अधिक हैं कि इन्हें अभी भाशन में पूरी जगह नहीं मिल पाई। बिंदल ने कहा कि कोरोना महामारी से निपटने के लिए जैराम ठाकुर सरकार ने काबिले तारिफ कदम उठाये हैं। उन परोड रुपे खर्च किये गए हैं। मंत्री ने हर तयारी की और स्वेम मोनिटरिंग की और उसके परिणाम आज सभी के सामने हैं। उन्होंने कहा कि किसान रेल से प्रदेश के किसानों को खासा लाभ मिलेगा और दो दिनों के भीतर उनकी फसल देश की विविन मंडियों में पहुंच जाएगी जबकि पहले आट से दस दिन लग जाते थे। उन्होंने प्रदेश में CA स्टोर, मार्केटिंग याड और मंडियों के निर्मान को लेकर सरकार की तरफ से उठाय जा रहे कदमों की भी सराहना की। इस तरहन विधायक बलवीर, विधायक सुभाश ठाकुर, विधायक विक्रम सिंग चरियाल, विधायक राजेश ठाकुर और विधायक परमजीत सिंग पमीने भी चर्चा में हिस्सा लिया। Bureau Report City Channel शिमला